आप सभी को मेरा नमस्कार मेरे पैरे बच्चों सुप्रभाद आशा करती हूँ आप सभी अपने अपने घरों में स्वस्थ और मस्थ होंगे तो बच्चों मैं हूँ आपकी नसीम मैं आपको मैंने पिछली कक्छा में पढ़ाया था अ से अनार लिखते कैसे हैं एक बहुत ही सुन्दर कवीता के साथ आज मैं आपको पढ़ाऊंगी अ से अनार तो बच्चों आज की कक्छा में आप पढ़ेंगे अ से अनार और आ से आ लिखते कैसे हैं उनकी स्वरगीतों के साथ तो चलिए बच्चों प्राश शुरू करने से पहले मैं आपको एक बहुत ही सुन्दर कवीता सुनाने जा रही हूं और आशा करती हूं कि आप सभी अपने अपने घरों में रहकर गाएंगे और एक्शन भी करेंगे तो चलिए शुरू करें आसमान में निकले सितारे चंदा मामा इतने प्यारे आसमान में निकल सितारे चंदा मामा इतने प्यारे सब के मन को बहलाते हैं नई चाननी पहलाते हैं देखो इनकी शान निराली सूरत कितनी घोली भाली रोज सबेरे चिप जाते हैं जैसे हमसे शर्माते हैं आओ चंदा मामा आओ, अपने घर की बात सुनाओ तो बच्चों, चलिए अब हम अपनी क्लास शुरू करते हैं हमारी हिंदी की बुक, खेलो और सिखो जिसमें हमने पिछली कच्चा में पढ़ा था असे अनार असे अमरूद असे अचकन असे अनार असे अमरूद असे अचकन भी ठीक है? अब आज की कच्चा में हम पढ़ेंगे असे आजूद असे आजूद चलिए पहले देखते हैं इनकी स्वर्गी असे अनार असे अनार खाकर इसको बढ़े हुशियार आसे आम मिलकर बोलो असे आम असे आम फलो का राजा असे आम फलो का राजा कितना संदर कितना ताजा असे आम फलो का राजा कितना संदर कितना ताजा तो बच्चों पिछली कच्छा में हमने पढ़ा था अ से अनार लिखते कैसे हैं तो चलिए एक बार फिर से उसको दोराते हैं और आज मैं आपको सिखाऊंगे आ से आम लिखना ठीक है? तो देखे बोड की तरह मैंने आपको पताया था अ से अनार लिखने के कुछ स्टेप तो पहला स्टेप है एक कर दूसरे स्टेप में आप बनाएंगे दो कर एक साथ मिला कर यानि की नमबर ची तीसरे स्टेप में आप बनाएंगे एक छोट इसी स्लिटन लाइन और चोथे स्टेप में आपको बनाना है एक स्टेप लाइन यानि की सीधी लगी अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इन सब से मिलकर असे अनार बना कैसे तो दिखिए पहले मैंने इस स्टेप को फॉलो किया फिर मैंने सेकेंड स्टेप को फॉलो किया फिर मैंने तीसरे स्टेप को फॉलो किया कैसे बीच में छोट इसी स्लिपिंग लाइन डाल दिया लाश में मैंने फॉर्थ स्टेप को फॉलो करते हुए एक स्टैनिंग लाइन बना दिया ये बनता है असे अनाल अब उपर में आप एक छट लगा दीजिये ऐसे ठीक है ये बन गया असे अनाल अब आप देखिए आसे आम कैसे लिखना है कुछ असे अनाल की तरह ही तो देखते हैं पहला कर्व सिकंड श्टेप में आप दो कव एक साथ बिलाकर नमबर थी जैसा बना देंगे है ना फिर चौत्री स्टेप में आप एक छोटी सी स्लिपिंग लाइन नेक्स स्टेप कैसे पॉला करेंगे एक सिर्धी लंगी लग की याने के स्टेडिंग लाइन है ना और लाश्ट में आपको फिर इसे एक स्टेडिंग लाइन बनानी है ऐसे अब आप देखिए कि इनको मिलाकर आशे आम मैंने कैसे बनाया तो मैंने सबसे पहले इस स्टेप को लिया तो ये बन गया एक करब दूसरे स्टेप को फॉलो करते हुए मैंने क्या बनाया नीचे में एक करब ये बन गया नमबर तीन थार्ड स्टेप में मैंने लिया एक छोटा सा स्क्लेपिंग लाइन जैसे कि ये चोफिल स्टेप को फॉलो करते हुए मैंने एक सीधी लंगदी लंगए ख्यानी कि ये स्टेर्णिंग लाइन बनाया और नेक्ट स्टेप में मैंने एक ओर स्टेंडिंग लाइन बनाया ये वाला बन गया आसे आम उपर में एक छोटा सा छट लगाना मत बोलियेगा ठीक है? जैसे की ओके? तो बच्चों आप अपने घर पर हिराकर असे अनार और आसे आम लिखने का आप भ्यास करेंगे कैसे इन तरीकों को अपनाते हुए खीक है? तो चलिए बच्चों आज की हमारी कप्छा यहीं पर समाप्त होती है धन्यवाद आप सब का दिन शोब हो